अक्सर ये सुनने को मिलता है कि जो दामाद का अधिकार है वो ससुर के संपत्ति पर होना चाहिए या नहीं चाहिए। इसके रिगार्डिंग जो केरल का highcourt है, क्योंकि वहाँ पे एक केस आया था, तो उसी के रिगार्डिंग केरल highcourt ने एक फैसला सुनाया highcourt ने। तो ये इसमें क्या सब है उसी पे मेनली अभी हम बात करने वाले हैं। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आगे आपको अपडेट मिलता रहे। तो ये केस मेनली है केरल का। केरल के एक जगह है कुन्नूर और वहाँ पे भी एक जगह है तेलीपरम्बा। वहाँ के एक निवासी थे डेविस राफेल। इन्होंने अपील किया था कि उनका जो ससुर था, ससुर का नाम था उसमें हेनरी थॉमस, उनकी संपत्ति पर वो हक जताता था। तो उनके ससुर जी जो थे वो ये बात नहीं माने। फिर वो केस चला गया निचली अदालत में, जो मतलब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होता है ना, वहाँ पे उन्होंने मतलब वो केस कर दिया। तो जो निचला अदालत था वो क्या कर दिया, उसको मतलब रोक लगा दिया कि भाई ये संभव नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता है। तब ये जो था वो चला गया हाई कोर्ट के पास चला गया ये केस। तब इस केस में और थोड़ा खुलासा हो गया कि जो उनके जो मतलब जो ससुर जी थे हेनरी, उनका जो वो घर था वो अपना पर्सनल खरीदा हुआ नहीं था, किन्हीं ने मतलब चर्च के पैसे से उन्हें वो जो है वो गिफ्ट में मिला हुआ था। फिर भी उनके ससुर के नाम से यानी हेनरी के नाम से वो था। जैसे आप देख सकते हो कि उन्हें तोहफे के रूप में ये मिला गया था और फिर उसने उस पर पक्का मकान खुद से बनवाया हुआ था और वहाँ पे वो परिवार के साथ रह सकता था। लेकिन उन्होंने दलील दिया कि दामाद का इस जायदाद पर कोई हक नहीं है। मतलब उनके ससुर जी थे, उन्होंने कहा, मतलब जो होता है ना कोर्ट में आके कहना कि दामाद का उस पर कोई अधिकार नहीं है, लेकिन दामाद जो थे वो मानने के लिए तैयार था। इस पर दामाद डेविस ने दलील दी थी कि इस संपत्ति का स्वामित्व खुद ही सवालों में है, क्योंकि यह चर्च के अधिकारी, अधिकारियों में दान पत्र के माध्यम से परिवार को दी गई थी। उसने हेनरी की इकलौती बेटी से शादी की है और शादी के बाद उससे एक तरह से परिवार ने गोद लिया है। ये बयान है उनके दामाद डेविस का। इसीलिए उसका इस मकान व संपत्ति में रहने का हक है। इस तमाम दलील के बावजूद जो निचली कोर्ट था इसने फैसला में कहा कि डेविस का हेनरी की संपत्ति में कोई अधिकार या कोई हक यहाँ पे नहीं दिया जाएगा। और फिर ये सुनने के बाद जो है वो एक मजाक के सेंस में कि दामाद का यह कहना शर्मनाक है कि उसे परिवार में हेनरी की बेटी से शादी के बाद परिवार में इस तरह से गोद लिया गया था, मतलब इस टाइप का मांग करना ही गलत है। फाइनली जो सुप्रीम कोर्ट का जो मतलब निर्णय आया वो क्या था पूरे देशवासियों के लिए, या फिर हालांकि ये तो केरल के लिए होगा, पर कोई भी अगर फैसला आता है किसी भी राज्य में तो वो संभवतः पूरे देश के लिए हो जाता है। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो क्या लिखा गया है कि निचली कोर्ट के फैसले के खिलाफ दामाद द्वारा दायर अपील को नामंजूर करते हुए highcourt ने कहा कि ससुर की जायदाद में दामाद का कोई कानूनी हक नहीं होता। अगर कोई कोई केस करता है या कोई कोर्ट के पास जाता है कि मेरा इसमें हक होना चाहिए तो वो हक नहीं होगा। ससुर की संपत्ति में हक मानने और मांगने वाले दामादों को यह फैसला निराश कर सकती है। केरल highcourt ने एक मामले में साफ कहा कि ससुर की संपत्ति में दामाद का कोई कानूनी अधिकार नहीं है। दामाद ससुर की जायदाद या भवन में हक का दावा नहीं कर सकता है। तो ये फैसला निकल के आया है। कैसी लगी जानकारी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।